Hello students, in this video we are going to solve our NCERT exercise from the chapter Biotechnology Principle and Process. So students, हम लोगों ने प्रिंसिपल एंड प्रोसेसेस चैप्टर से आज NCERT exercise को सॉल्व किया और कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जहाँ पर इंटरनेट की हेल्प लेनी थी या फिर टीचर से कंसल्ट करना था। सो हम उन्हीं क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे ही हम लोगों ने अपना फर्स्ट क्वेश्चन रीड किया, यहीं पर हमें सबसे पहले इंटरनेट की हेल्प लेनी पड़ गई, बिकॉज ऑफ क्वेश्चन में बोला हमें can you list 10 recombinant proteins which are used in medical practice, find out where they are used as therapeutics, use the internet. So internet की हेल्प से हमें 10 रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन्स के नेम बताने हैं जो कि हम बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू मेक करते हैं। So let's we understand this question answer. So students, मैंने इंटरनेट की हेल्प से इन 10 रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन्स के नेम मेंशन किए हैं और कहाँ पर हम इसे मेडिकल प्रैक्टिस में यूज़ करते हैं वो भी समझेंगे। तो सबसे पहला आंसर है आपके सामने यहाँ पर about the human insulin. Human insulin को हम मेक करते हैं बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू और इसका यूज़ हम करते हैं मेडिकल प्रैक्टिस में फॉर द डायबिटीज़। आपको मैंने पहले ही बताया है डायबिटीज़ मेलाइटस की जो प्रॉब्लम है उसे हम इंसुलिन के हेल्प से ट्रीट कर सकते हैं। सो यहाँ पर हमारा फर्स्ट आंसर होगा ह्यूमन इंसुलिन जो कि हम डायबिटीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट उसके बाद सेकंड नंबर पर देखें, so human growth hormone. So human growth hormone को भी हम मेक कर सकते हैं और क्योर करने के लिए डॉर्फिनिज्म की प्रॉब्लम को। सो जो भी डॉर्फिज्म हम जानते हैं कि हाइट नहीं इंक्रीज होती है, सो उसे हम क्योर कर सकते हैं ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन की हेल्प से। थर्ड नंबर पर है यहाँ पर blood clotting factor. So blood clotting factor आप जानते हैं हीमोफीलिया की प्रॉब्लम होती है। सो हीमोफीलिया की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए हम ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को फॉर्म कर सकते हैं और हीमोफीलिया को ट्रीट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन उसके बाद देखिए अगर फोर्थ है, फोर्थ है हमारा टीपीए, जिसे हम लोग बोलते हैं टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर, जो कि हार्ट अटैक या हार्ट स्ट्रोक से सेफ रख सकता है। सो ये हमारा हो जाएगा नंबर फोर्थ पर। देखिए आप इंटरनेट की हेल्प ले रहे हो तो आपको डिफरेंट आंसर मिल सकते हैं, ठीक है, एक ही क्वेश्चन के डिफरेंट आंसर मिल सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ पॉइंट देखते हैं तो पीडीजीएफ है जो कि है प्लेटलेट डेराइव्ड ग्रोथ फैक्टर, जो कि स्टिमुलेट करता है वुंड हीलिंग को। जैसे चोट लग गई तो आप वहाँ पर वुंड हीलिंग में, घाव में आप इनका यूज़ करते हो। नेक्स्ट है सिक्स नंबर इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन हम लोग इससे पहले ही पढ़ चुके हैं, हम लोगों ने इसे you know study किया था चैप्टर नंबर 8 में ही। सो इंटरफेरॉन को हम मेक करते हैं और ट्रीट करते हैं treatment of viral infection. So viral infection को हम इंटरफेरॉन की हेल्प से ट्रीट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा इंटरलिंकिंग। इंटरलिंकिंग हम मेक करते हैं इन्हेंस करने के लिए इम्यून रिएक्शंस को। तो जो भी हमें इम्यूनिटी इंप्रूव करनी है या इम्यून रिएक्शंस को इंक्रीज करना है, उसके लिए हम इंटरलिंकिंग का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट वन, उसके बाद देखते हैं। सो नेक्स्ट है हमारे पास हेपेटाइटिस बी वैक्सीन, जो कि हम मेक करते हैं for the prevention of infectious disease को ट्रीट करने के लिए। देन नेक्स्ट है हमारा नाइन पॉइंट और नाइन है हमारा हर्पीज वैक्सीन। हर्पीज वैक्सीन को हम लोग यूज़ करते हैं for the prevention of infectious disease. So herpes आपको पता ही है, जो कि एसटीडी है, एक सेक्सुअल ट्रांसमिट डिजीज़ है, और उसके लिए हम हर्पीज वैक्सीन मेक कर रहे हैं एंड देन सो इस इन्फेक्शियस डिजीज़ से सेफ रखने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा डीएनए फर्स्ट, और इसे हम यूज़ करते हैं treatment of cystic fibrosis. Students ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं, चाहे वो डायबिटीज़ हो, ड्वार्फिज्म हो, हीमोफीलिया हो, या फिर अभी हम लोग सिस्टिक फाइब्रोसिस पढ़ रहे हैं, ठीक है। सो ये सारी डिजीज़ आप पढ़ चुके हैं, तो आप एक बार रिकॉल कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ज़रूर कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये तो नया है, सिस्टिक फाइब्रोसिस क्या है, तो मैं बिल्कुल भी अभी नहीं बताने वाला हूँ। इस क्वेश्चंस को आप ही को अंडरस्टैंड करना है, ठीक है, इन पॉइंट्स को आपको अंडरस्टैंड करना है। तो मैं फिर से बता रहा हूँ कि अगर आप इंटरनेट की हेल्प ले रहे हैं, आपको डिफरेंट थिंग मिल सकती है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आपको यही पॉइंट्स मिले जो मैंने आपसे अभी डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो आंसर्स चेंज हो सकते हैं, बट लिस्ट हमें जो फॉर्म करनी है वो ten in number according to NCERT होनी चाहिए। सो होपफुली आपको इस क्वेश्चन का आंसर क्लियर हो गया होगा इंटरनेट की हेल्प से। So thank you student.